तो स्टूडेंट्स, अभी तक इस वीडियो में हमने ये देखा कि किस तरीके से हमारा जो प्लांट है उसके लिए photosynthesis के लिए वाटर, सनलाइट, क्लोरोफिल और Carbon dioxide इम्पॉर्टेंट है। तो अब हम लोग आगे देखने जा रहे हैं कि Raw Materials For Photosynthesis, यानी photosynthesis जब होता है तो उसके लिए प्लांट को रॉ मटेरियल में क्या-क्या चाहिए। तो सबसे पहला होता है Carbon dioxide, फिर होता है वाटर, ठीक है ना। तो एक चीज़ आप हमेशा जान लो, पता है आपको ये स्टोमा क्या होता है और Stomata क्या होता है, दोनों में क्या डिफरेंस है। तो यहाँ मैंने लिख रखा है, अगर एक सिंगल सा पोर हुआ ना, उस पोर को हम कहेंगे स्टोमा, और एक से ज़्यादा हुआ तो Stomata. तो Stomata में हम एस लगा के स्टोमाटाज नहीं बनाते, ध्यान रखना। तो स्टोमा जो है वो प्लूरल होता है, सॉरी स्टोमा जो है वो सिंगुलर होता है और Stomata जो है वो प्लूरल होता है। तो अब आप ये पूछो कि ये मैं क्या बताने जा रहा हूँ, तो ध्यान से समझो। ये जो लीफ होता है ना, पूरा का पूरा लीफ, इस लीफ में क्या होते हैं, छोटे-छोटे पोर्स होते हैं, मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था। और उन पोर्स के थ्रू ही प्लांट जो है वो एक्सचेंज ऑफ गैस करता है, यानी Carbon dioxide गैस लेता है और ऑक्सीजन गैस को छोड़ देता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे वही हमें पढ़ना है कि आखिर ये होता कैसे है, कैसे वो Carbon dioxide गैस को लिया और कैसे वो ऑक्सीजन गैस को छोड़ा, ठीक है। तो सबसे पहले जान लो, वो जो छोटे-छोटे छेद होते हैं, छोटे-छोटे होल्स होते हैं जो Stomata कहते हैं, वो कुछ इस तरीके का दिखता है, दिख गया। ये जो Stomata है, सॉरी ये जो स्टोमा है, सिंगुलर है ना, ये जो स्टोमा है वो क्लोज्ड है, that means ये बंद है अभी, और ये जो स्टोमा है वो खुला हुआ है, ठीक है। अब देखो होता क्या है कि जब हमारे प्लांट को photosynthesis करने के लिए Carbon dioxide गैस की रिक्वायरमेंट होती है, उस समय वो क्या करता है, ये जो गार्ड सेल है ना, देखो इसको हम लोग गार्ड सेल कहते हैं, ये देखो ये गार्ड सेल हो गया, ये गार्ड सेल हो गया। तो वो प्लांट जो है ना वो क्या करता है, इन गार्ड सेल्स में वाटर का सप्लाई भेजने लगता है। तो जैसे वाटर का सप्लाई इन गार्ड सेल्स में जाएगा, ये गार्ड सेल क्या हो जाएगा, फूल जाएगा और ये स्टोमाटल पोर जो है वो खुल जाएगा, ठीक है। आप इतना याद रखना, गार्ड सेल, एक मैं शॉर्टकट दे रहा हूँ मजाक मजाक में, ठीक है। गार्ड सेल फूल जाता है तो स्टोमा खुल जाता है, है ना। मस्त राइमिंग मैंने बना दिया कि जब ये गार्ड सेल फूल जाता है तो स्टोमाटल पोर यानी स्टोमा जो है वो खुल जाता है। तो अब होता क्या है, ध्यान से समझना कि जैसे वाटर इसके अंदर गया, ये धीरे धीरे स्वेलिंग करने लगा। स्वेलिंग करने का मतलब क्या होता है, धीरे धीरे मोटा होना। और जैसे जैसे ये मोटा होने लगा वैसे वैसे ये बेंड होने लगा। बेंड मतलब समझते हो ना, ये ऐसे टेढ़ा है ना, तो वो धीरे धीरे बेंड होने लगा और बेंड हुआ वैसे ही ये स्टोमाटल पोर खुल गया और Carbon dioxide गैस जो है वो एयर से अंदर आने लगा, ठीक है। उसके बाद जब ये एक्सचेंज ऑफ गैस खत्म हो जाता है, जब इसको Carbon dioxide की ज़रूरत नहीं पड़ती, तब ये क्या करता है, सारे एक्सेसिव सारे वाटर को रिलीज कर देता है, इवापोरेट कर देता है, वहाँ से ट्रांसपिरेट कर देता है, ठीक है, वहाँ से सारे वाटर को वो निकाल देता है। और जैसे ही वाटर निकला वो क्या करेगा, श्रिंक कर जाएगा। श्रिंक करने का मतलब सिकुड़ जाएगा। तो वो स्टोमा, ये जो गार्ड सेल है वो सिकुड़ जाएगा और सिकुड़ने के बाद ये जो पोर है वो क्या हो जाएगा, कंप्लीटली बंद हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे कोई भी एक्सचेंज ऑफ गैस नहीं होगा। अब मैं अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि बच्चों एक बात बताओ, क्या होगा, क्या होगा अगर किसी तरीके से किसी प्लांट का स्टोमाटल पोर खुला रह गया तो क्या होगा, कुछ प्रॉब्लम है क्या, इसको बंद होना क्या ज़रूरत है? तो एक चीज़ जान लो कि जब स्टोमाटल पोर खुलता है रेस्पिरेशन के लिए, Carbon dioxide को अंदर आने के लिए, उसी वक्त बहुत सारा पानी प्लांट के उस स्टोमा से रिलीज़ होने लगता है, वो निकलने लगता है, इवापोरेट होने लगता है। तो इसलिए अगर ये पोर हमेशा खुला रहा, जब इसको Carbon dioxide की ज़रूरत नहीं होगी तब भी खुला रहा, तो इससे वाटर तो कंटिन्यूअसली लूज़ होता रहेगा। और जब ये इवेपोरेट होता रहेगा, रिलीज़ होता रहेगा, तो प्लांट में क्या होगा, वाटर की कमी हो जाएगी। तो इसीलिए वाटर की कमी ना हो जाए, इसलिए जब Carbon dioxide की ज़रूरत नहीं पड़ती तो वो गार्ड सेल से ही वाटर को रिलीज़ कर देता है और ये स्टोमाटल पोर बंद हो जाते हैं। तो मैंने यहाँ पे क्या लिखा है देखो, When water flows into the guard cells, they swell, become curved and cause the pore to open. On the other hand, when the guards, say, guards lose water, they shrink, become straight and close the stomatal pore. I hope समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं क्या पॉइंट लिखा मैंने। Large amount of water is also lost through these stomatal pores. So when a plant does not need carbon dioxide, the stomatal pores are closed in order to, uh, prevent excessive loss of water. तो अभी हमने ये देख लिया कि प्लांट जो है वो Carbon dioxide कैसे लेता है, वो अपने Stomata से लेता है। बहुत सारे Stomata होते, स्टोमो, स्टोमा होते हैं ना, तो इसको उसको Stomata कहेंगे। ये वाला याद रखना, फूल जाता है तो खुल जाता है, समझ गए ना। <laughs> मजाक कर रहा था, ठीक है। तो अब इसके आगे हम लोग देखते हैं कि ये वाटर किस तरीके से लेता है।
हम लोग
देखते हैं कि प्लांट जो है वो वाटर किस तरीके से लेता है। तो यहाँ पे मैंने एक प्रोसेस का नाम मेंशन किया हुआ है जिसको हम लोग कहते हैं osmosis. तो गौर से सुनना, ठीक है। osmosis में होता क्या है कि जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की ओर जाते हैं, लेकिन उसके बीच में एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होता है जो सिर्फ चुन चुन के चीज़ों को ही अपने अंदर से पास होने देता है, जिसका काम नहीं है उसको इधर ही छोड़ देता है। इसको आप कुछ इस तरीके से समझो, मान लो यहाँ पे मैंने क्या किया, ऐसे करके एक जार लिया, ठीक है। इसके बीच में मैंने यहाँ पे एक प्लेट लगा दिया और यहाँ पे मैंने इतना सारा बॉल्स रख दिया, ठीक है। तो अगर ये बॉल्स को यहाँ पे मान लो बॉल है या वाटर है, मैं कुछ भी रख दूँ जो ऐसे फ्लो कर सके, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या किया, ये बॉक्स को हटा दिया। तो जैसे मैं इसको हटाऊंगा ये धीरे धीरे ऐसे ऐसे करके यहाँ पे आके भर जाएगा, भरेगा ना। तो ये जगह जो है जहाँ पे ज़्यादा मॉलिक्यूल्स होंगे वो हो गया हायर कंसंट्रेशन का रीजन, और यहाँ पे जहाँ पे बहुत ही कम मॉलिक्यूल्स हैं वो हो गए लोअर कंसंट्रेशन वाला रीजन। तो osmosis में होता क्या है कि हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की ओर जाता है। सपोज कर लो ये, ये मान लो एक वेसल है, ठीक है, इसके बीच में एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है और यहाँ पे हायर कंसंट्रेशन है, पूरा एकदम भरा हुआ है ऐसे ऐसे करके, ठीक है ना, और धीरे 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 यहाँ पे पास हो रहा है। तो ये लोअर कंसंट्रेशन रीजन है, ये हायर कंसंट्रेशन रीजन है। तो इस रीजन से इस रीजन में जा रहा है, लेकिन ये जो मेम्ब्रेन है ना वो पतला सा मेम्ब्रेन होता है और वो सिर्फ वही चीज़ों को अपने अंदर से पास होने देता है जिसकी हमारे बॉडी को या प्लांट को ज़रूरत होती है। इसीलिए osmosis इसको कहते हैं। सिर्फ एक चीज़ डिफरेंस होता है osmosis एंड डिफ्यूज़न में कि डिफ्यूज़न में क्या होता है कि हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की ओर मूव तो करता है, लेकिन वो तब तक ही मूव करेगा जब तक कि एक इक्विलिब्रियम ना वहाँ पे हो जाए। इक्विलिब्रियम का मतलब क्या हो गया, इधर भी जितना पानी था इधर भी उतना पानी हो गया, दोनों बराबर हो गया, तो फिर ना तो इधर से इधर जाएगा ना ही इधर से इधर आएगा। लेकिन osmosis में क्या होता है, एक सेलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन होता है जो सिर्फ काम के चीज़ों को ही अपने अंदर से पास होने देता है, ठीक है। उसके बाद हमने क्या लिखा हुआ है कि the absorbed water is transported upward through xylem vessels, xylem vessels to the leaves. अब होता क्या है, ध्यान से देखो, वाटर जो है वो सॉइल से लेगा, ठीक है। तो भाई नीचे से ऊपर तक ले जाने के लिए कोई तो वेसल होना चाहिए। आपके घर में जब आप पानी पटाते हो तो पानी जब पटाते हो तो जिस जगह से आपका पानी निकलता है वहाँ से लेकर जहाँ तक आपको ले जाना है कोई तो ट्यूब होता होगा, कोई तो पाइप होता है ना। तो सिमिलरली प्लांट में ना दो प्रकार के ट्यूब्स होते हैं, दो प्रकार के पाइप्स होते हैं। एक पाइप को हम बोलते हैं जाइलम, दूसरे को बोलते हैं हम फ्लायम, ठीक है। तो जाइलम का काम क्या होता है स्टूडेंट्स, जाइलम का काम होता है कि वो क्या करता है, वाटर को ट्रांसपोर्ट करता है पूरे प्लांट में, ठीक है। और फ्लायम का काम होता है कि वो फूड मटेरियल्स को और जो हॉर्मोन्स होते हैं उनको वो पूरे बॉडी में ट्रांसफ़र करेगा। ध्यान से समझना इस बात को। उसके बाद मैंने क्या लिखा है कि plant, the plants take materials like nitrogen, phosphorus, iron, magnesium etcetera from the soil. तो सिर्फ अगर मैं उसको Carbon dioxide दे दूं, सिर्फ अगर मैं उसको वाटर दे दूं और मैं बोलूं कि प्लांट ग्रो कर जाएगा, वो अपना न्यूट्रिशन कंप्लीट कर देगा, इट इज़ नॉट सो, ठीक है ना। तो उसी तरीके से जिस, जिस तरह से हम मान लो कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें खाते हैं हमारे बॉडी के लिए, वैसे ही प्लांट के लिए ना ये तीनों चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होता है, एन पी के, ठीक है। ये तीन एलिमेंट उसके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है।
N for nitrogen, P for phosphorus and K for potassium, ठीक है। तो नाइट्रोजन, फास्फोरस एंड पोटेशियम ये तीन एक ऐसे एलिमेंट होते हैं जो एक प्लांट को ग्रो करने के लिए चाहिए ही चाहिए, ठीक है। अगर किसी भी सॉइल में ये तीनों एलिमेंट नहीं होते हैं तो वो सॉइल जो है वो फर्टाइल नहीं होता, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे मैंने क्या लिखा है कि नाइट्रोजन जो है वो इतना इसेंशियल होता है प्लांट के लिए कि वो इनऑर्गेनिक फॉर्म में यानी नाइट्रेट्स के फॉर्म में सॉइल से लेता है या फिर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के फॉर्म में सॉइल से लेता है जो बैक्टीरिया फॉर्म करता है। तो अगर मैं यहाँ पे क्वेश्चन पूछूँ आपको या फिर मैं अपने से बता देता हूँ कि सॉइल में ना बैक्टीरियाज होते हैं, ठीक है, और जो रूट्स होता है ना प्लांट का उसके अगल बगल भी बैक्टीरियाज होते हैं। अब देखो इन बैक्टीरियाज का काम क्या होता है। ये बैक्टीरियाज का काम होता है ये नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं। अब ये नाइट्रोजन फिक्सेशन क्या है जरा गौर से समझो। हमारे एटमॉस्फेयर में एबंडेंस ऑफ नाइट्रोजन है, सबको पता है, लेकिन प्लांट फिर भी उस नाइट्रोजन को अपने अंदर यूज़ नहीं कर सकता। तो इसीलिए जो बैक्टीरियाज वहाँ पे होते हैं ना, वो बैक्टीरियाज क्या करते हैं, सारे के सारे नाइट्रोजन को जितना हो सकता है वो उस सॉइल में घोल देते हैं, डिसॉल्व कर देते हैं। तो जब सॉइल में वो डिसॉल्व हो गया उसके बाद जो हमारा प्लांट है वो क्या करेगा, उसको ऑर्गेनिक कंपाउंड के फॉर्म में खींचता रहेगा, उसको नाइट्रेट के फॉर्म में या नाइट्राइट्स के फॉर्म में खींचता रहेगा। तो बस यही एक सा क्वेश्चन था कि क्या सॉइल में बैक्टीरियाज होने ज़रूरी हैं या फिर इतना सॉइल, इतना नाइट्रोजन होने के बावजूद भी हमारा प्लांट जो है वो डायरेक्टली एयर से नाइट्रोजन क्यों नहीं ले पाता है, क्योंकि भाई वो उसमें वो एबिलिटी होती ही नहीं है। समझ गया ना, बहुत ही ईजी था। देखो मैंने यहाँ पे लिखा क्या है कि nitrogen is an essential element used by the plants to make proteins and other compounds. The plant take up nitrogen from the soil in the form of inorganic salts called nitrates या नाइट्राइट्स, और in the form of organic compounds which are produced by bacteria the atmospheric nitrogen. ठीक है ना। तो I hope कि यहाँ तक आपको समझ में आ गया है। इस वीडियो का एक और छोटा सा पार्ट है हमारा कि ये photosynthesis होता कहाँ पे है, chloroplast में। अब ये chloroplast को ना मैं आपको जूम इन करके अच्छे से सामने से बताने जा रहा हूँ, तो उसको भी अब अच्छे से देखना, और अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे न्यूट्रिशन इन एनिमल। ठीक है, तो चलो हम लोग चलते हैं उस वीडियो में। स्टूडेंट्स, अभी जो आप यहाँ पे फिगर देख रहे हो ना, ये एक लीफ का क्रॉस सेक्शन पार्ट है। क्रॉस सेक्शन का मतलब क्या होता है, जब भी हम कोई चीज़ को साइड से देखते हैं ना तो वो हमें क्रॉस सेक्शन के रूप में दिखता है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले आपको बता देना चाहता हूँ कि ये जो आप पार्ट देख रहे हो ये वाला, इसको हम लोग कहते हैं अपर एपिडर्मिस, और ये वाला जो नीचे वाला पार्ट है इसको हम कहते हैं लोअर एपिडर्मिस। अब आप ये जान लो कि एपिडर्मिस होता क्या है। जैसे कि अगर हम अपने बॉडी की बात करें तो हमारे बॉडी में स्किन है, तो ये स्किन का जो सबसे अपर मोस्ट पार्ट होता है उसको हम कहते हैं एपिडर्मिस। और इस एपिडर्मिस का काम क्या होता है कि वो अंदर के सेल्स को, अंदर के स्किन को, अंदर के मसल्स को वो बाहरी चीज़ों से बचा कर रखता है, इन्फेक्शन से बचा कर रखता है, ठीक है। तो वैसे एक लीफ का जो अपर एपिडर्मिस है और नीचे का जो लोअर एपिडर्मिस है, ये अंदर के ये जो सेल्स आपको दिख रहे हैं ना, इसको ये सेफ रखता है, ठीक है। उसके बाद ये वाला जो आपको सेल दिख रहा है यहाँ पे, इसको हम कहते हैं पैलिसेड सेल्स, ठीक है। और ये वाला जो सेल है, यहाँ पे जितने सारे आपको गोल गोल टाइप के सेल दिख रहे हैं, इसको हम कहेंगे स्पॉन्जी मेसोफिल, ठीक है ना। उसके बाद ये आपको दिख रहा होगा यहाँ पे गोल गोल टाइप का, यहाँ पे ये, ये हो गया आपका जाइलम और उसके बाद आपका हो गया फ्लायम। तो अगर मैं क्रॉस सेक्शन पार्ट को डिवाइड करूँ ना, तो ये तीन तरीके से डिवाइड होता है। एक होता है एपिडर्मिस, दूसरा होगा मेसोफिल सेल्स एंड थर्ड होगा वेंस। तो एक लीफ के अंदर जो वेंस होता है ना, एक प्लांट के अंदर जो वेंस होता है, उसको हम जाइलम एंड फ्लायम के रूप में बताते हैं, जैसा कि अभी आपने वीडियो में सीखा। तो ये अगर मैं एक मेसोफिल सेल को यहाँ पे निकाल के आपको दिखाऊं, पैलिसेड सेल और मेसोफिल सेल ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है इन दोनों में, ठीक है। सिर्फ आपका इतना ही डिफरेंस है कि ये जो सिंगल स्पॉन्जी मेसोफिल सेल होता है इसमें कम Chloroplast होते हैं और ये जो पैलिसेड सेल होता है इसमें ज़्यादा मात्रा में आपका Chloroplast होता है, ठीक है ना। और हर सेल के अंदर अपना एक साइटोप्लाज्म होता है, उसका अपना एक न्यूक्लियस होता है, ठीक है। तो ये आपने देख लिया। अब ये जो जगह आपको दिख रहा है ये हो गया आपका होल यानी स्टोमा, ठीक है। ऐसे बहुत सारे होल्स होते हैं जहाँ से गैसेस जो होते हैं वो अंदर आते हैं। ये आपको गार्ड सेल भी आपको अच्छे से दिख रहा होगा, दो छोटे-छोटे गार्ड सेल यहाँ पे दिए हुए हैं, है ना। उसी प्रकार से यहाँ पे भी देखो दो गार्ड सेल हैं और यहाँ पे बीच में एक स्टोमा है। तो अब आपके माइंड में एक ये छोटा सा ख्याल आ रहा होगा कि सर आखिर इतना गैप क्यों है, ये गैप, यहाँ पे ये गैप है ना। तो ये जान लो, ये जो गैप होता है ना, इस गैप का काम ये है कि ये गैसेस को एक्सचेंज करने में मदद करता है। That means carbon dioxide gas अंदर आता है और यहाँ से जो ऑक्सीजन गैस बाहर निकलता है वो गैसेस एक्सचेंज में ये छोटे-छोटे जो आपके, आ, बीच में जो स्पेस दिख रहे हैं वो स्पेस आपका काम करता है, ठीक है। तो ये आपके लिए एक छोटा सा लेबल डायग्राम था जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट था, जो मैंने आपको बता दिया। अब दूसरी चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हो ये Chloroplast है। तो Chloroplast के अंदर photosynthesis कैसे होता है इसका डिटेल तो आप क्लास 11 में जाकर पढ़ोगे, पर मैं आपको एक छोटा सा ओवरव्यू दे देता हूँ ताकि आप अच्छे से समझ पाओगे। तो एक Chloroplast जो होता है ना वो डबल मेम्ब्रेन होता है, एक होता है इनर मेम्ब्रेन और एक होता है आउटर मेम्ब्रेन, ठीक है। और ये जो आपको पीला पीला पार्ट दिख रहा है ना, येलो इस टाइप का, इसको हम कहते हैं स्ट्रोमा। आप अगर अच्छे से देख पा रहे हो तो यहाँ पे इसको कहते हैं स्ट्रोमा। ये आपका कैरम के गोटी जैसे होते हैं ना, लंबे, उसको हम रखते हैं पाइल्स के जैसा।
तो ये जो आपको दिख रहा है ना पूरा का पूरा, ये इसको एक कहते हैं ग्रैनम और सबको मिलाकर हम कहेंगे ग्रैना, ठीक है। और उसमें से जो एक छोटा सा पार्ट है, that means अगर मैं जूम इन करके आपको दिखाऊं तो ये वाला जो एक पार्ट होगा आपका, ये वाला, इसको हम कहते हैं थाइलेकॉइड। फिर नीचे एक और पार्ट है उसको भी कहेंगे थाइलेकॉइड। तो एक एक करके सबको हम थाइलेकॉइड कहेंगे और सबको जब हम एक साथ मिला देंगे तब वो कहलाएगा एक ग्रैनम, और सभी ग्रैनम को एक जगह मिला देंगे तो उसको हम लोग कहेंगे ग्रैना। तो जब ये photosynthesis होती है ना, तो ये दो प्रकार के रिएक्शन यहाँ पे होते हैं। एक हो गया आपका Light Reaction और दूसरा आपका हो गया Dark Reaction. ध्यान रखना, Light Reaction जो होता है इसको हम लोग कहते हैं लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन, और जो Dark Reaction होता है उसको हम लोग कहते हैं लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन। तो होता क्या है कि जब हमारे Chloroplast को सनलाइट मिलता है तो ये जो आपको ग्रैनम दिख रहा है ये Light Reaction को कैरी करता है, ठीक है। इस ग्रैनम के अंदर जो थाइलेकॉइड होता है, थाइलेकॉइड के अंदर आपका क्लोरोफिल होता है। अब जैसे ही सनलाइट जो होती है वो इस पे पड़ती है, वो क्या करता है, इसके अंदर मौजूद जो वाटर मॉलिक्यूल्स होता है उसको फोटोलाइसिस कर कर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स में तोड़ देता है, और यहीं से हमारा ऑक्सीजन जो होता है वो रिलीज़ होता है, ठीक है। और साथ साथ में यहाँ पे दो और चीज़ें निकलती है, एक का नेम है atp जो हमारा एनर्जी मॉलिक्यूल है, और दूसरा का नाम है NADPH, ये भी हमारा एनर्जी मॉलिक्यूल ही है। तो जब Light Reaction होता है तो Light Reaction में क्या होता है कि जो ग्रैना होता है वो लाइट को एक्सेप्ट करता है, जिससे कि अंदर एक रिएक्शन होता है, उस रिएक्शन में atp और NADPH निकलता है। अब आप सोचे हो कि ये atp और NADPH क्या है, तो NADPH का फुल फॉर्म होता है निकोटिनामाइड एडेनाइन डाइन्यूक्लियोटाइड फॉस्फेट, और ATP का फुल फॉर्म होता है एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, और ये हाई एनर्जी मॉलिक्यूल्स होता है। उसी के नीचे एक और नॉलेज के लिए रख लो, ADP, इसका मतलब होता है एडिनोसाइन डाइफॉस्फेट, और ये लो एनर्जी मॉलिक्यूल्स होते हैं, ठीक है। तो चलो हम लोग वापस आते हैं। तो अब Light Reaction जो होता है उसमें हमने देखा कि वहाँ पे ATP और NADPH निकला और साथ-साथ में ऑक्सीजन गैस रिलीज हुआ। अब क्या होगा कि जब Dark Reaction होगा तो Dark Reaction कहाँ पे होता है दोस्तों, Dark Reaction होता है Stomata में, ठीक है। और Dark Reaction में क्या होगा कि ये जो NADPH और ATP होता है ये Carbon dioxide गैस जो हमारा प्लांट लेता है उसके साथ जाकर रिएक्ट कर जाता है, और रिएक्ट करने के बाद वो क्या करता है, ग्लूकोज फॉर्म करता है, और वही ग्लूकोज आगे स्टार्च के रूप में हमारे लीफ में रह जाता है। ये आपको स्टार्च दिख रहा है ना, ये स्टार्च मॉलिक्यूल। तो ये स्टार्च मॉलिक्यूल तभी फॉर्म होगा जब Light Reaction होकर NADPH और ATP फॉर्म होगा, और जो प्लांट है वो CO2 लेकर उसके साथ रिएक्ट करेगा, तब जाकर ये आपका स्टार्च फॉर्म होता है। तो ध्यान रखना, जब Light Reaction होता है तब ATP, NADPH और ऑक्सीजन गैस रिलीज होता है, और जब Dark Reaction होता है, Dark Reaction में वही NADPH और ATP Carbon dioxide गैस के साथ मिलने के बाद ही वो आपका स्टार्च का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, ग्लूकोज बनेगा फिर स्टार्च बनेगा। डैट मीन्स कि Dark Reaction बहुत इंपॉर्टेंट होता है स्टार्च के फॉर्मेशन के लिए। तो इसके रिगार्डिंग आप जो है वो डिटेल जो है वो आप पढ़ोगे क्लास 11 में जाकर, बिल्कुल मत टेंशन मत लो, अगर आप बायो लोगे तो आप ज़रूर पढ़ोगे। तो आज का जो वीडियो है वो न्यूट्रिशन इन प्लांट्स यहीं पे मैं ख़त्म करता हूँ। अब हम लोग न्यूट्रिशन इन एनिमल देखेंगे अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अभी तक अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने सभी दोस्तों तक इसको शेयर करें। And thank you so much for watching this video. Meet you in the next one. Till then everyone take care, be safe and keep watching be smarty.